नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल में। हिमाचल प्रदेश रिक्रूटमेंट 2021 17 पदों पर भर्ती होगी। तो हिमाचल प्रदेश में कहाँ पे ये भर्ती होगी पूरी जानकारी आपको इस वीडियो में बताई जाएगी और कौन सी पोस्टें भरी जाएंगी और इसमें जो सैलरी है वो अच्छी खासी दी जा रही है। तो पूरी जानकारी आपको ऑफिशियली नोटिफिकेशन के साथ बताएंगे, तो वीडियो पर बने रहें। अगर आप चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को SUBSCRIBE कर दें और साथ में बेल आइकन को दबा दें ताकि आपको आगे आने वाली हिमाचल प्रदेश की नौकरी की अपडेट की जानकारी हमारे चैनल द्वारा इसी प्रकार मिलती रहे। और इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और वीडियो पसंद आए तो लाइक भी जरूर करें। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। C S I R institute of Himalayan bio resource technology Palampur में ये भर्ती होनी है। एडवर्टाइजमेंट नंबर यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे और यहाँ पे एप्लीकेशन फॉर्म जो है वो 14 अगस्त 2021 से शुरू हो चुके हैं और लास्ट डेट जो रहेगी वो 13 सितंबर 2021 रहेगी और लास्ट डेट जो रहेगी of receipt of hard copy of application 27 सितंबर 2021। तो आगे इन्होंने यहाँ पे बताया हुआ है पोस्ट के बारे में। तो साइंटिफिक पोस्ट साइंटिस्ट डेजिग्नेशन रहेगा। नंबर ऑफ पोस्टें यहाँ पे 10 भरी जाएंगी। टोटल सारा पोस्टें हैं तो 10 पोस्टें यहाँ पे भरी जाएंगी। कैटेगरी वाइज आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे। पे मैट्रिक्स लेवल यहाँ पे 11 रहेगा और यहाँ पे टोटल जो आपको सैलरी दी जाएगी यहाँ पे अप्रॉक्स देखा जाए तो 92,000 पर मंथ रहेगी। और यहाँ पे upper age limit not exceeding 32 year यहाँ पे बता रखा है। और यहाँ पे आगे पोस्ट कोड यहाँ पे बता रखा है इन्होंने S C T two zero zero one two S C T two zero one zero. तो यहाँ पे पे मैट्रिक्स 11 और number of post, pay matrix level, age limit not exceeding scientist. और यहाँ पे इन्होंने लिख रखा है कितने rupees sixty seven thousand seven hundred और age limit 32 year. Reservation 10 post और क्वालिफिकेशन एंड एक्सपीरियंस की बात करें तो पीएचडी साइंस सबमिटेड और M pharma, MD Ayurveda, MVSc और ME MTech science engineering. Technical post जो भरी जाएगी, सबसे पहले जो पोस्ट भरी जाएगी ये 7 पोस्टें भरनी है टेक्निकल पोस्ट, ठीक है। तो यहाँ पे सीनियर मेडिकल ऑफिसर की यहाँ पे पोस्टें भरी जाएंगी। तो टोटल 7 पोस्टें हैं यहाँ पे। नंबर ऑफ पोस्ट आप देख पा रहे होंगे। टेक्निकल असिस्टेंट और सीनियर मेडिकल ऑफिसर की, तो यहाँ पे जो टेक्निक जो ऑफिसर की पोस्ट है उसमें पे मैट्रिक्स लेवल जो है वो इलेवन का दिया जाएगा, पे मैट्रिक्स लेवल, और टेक्निकल असिस्टेंट में सिक्स का दिया जाएगा। इसमें वन लाख एट थाउजेंड यहाँ पे अप्रॉक्स एमोलूमेंट्स रहेंगे और टेक्निकल असिस्टेंट के फोर्टी नाइन थाउजेंड। और यहाँ पे upper age limit not exceeding as on last date forty years और इसके ट्वेंटी एट ईयर्स यहाँ पे बता रखी है। नेक्स्ट पोस्ट कोड नंबर्स यहाँ पे M O two zero one one to T A two zero one seven, M O medical officer, T A technical assistant. तो इसके लिए क्वालिफिकेशन की बात करें यहाँ पे तो जो सात पोस्टें हैं, तो यहाँ पे एजुकेशन क्वालिफिकेशन एंड एक्सपीरियंस की बात करें तो M B B S with fifty five percent marks और थ्री ईयर रेलिवेंट एक्सपीरियंस मांगा गया है। M M B B S with M D और equivalent from recognized medical college university. और सेकंड नंबर जो रहेगा first class B S C science with one year full time professional qualification और one year experience in relevant discipline from recognized institute और ऑर्गेनाइजेशन का यहाँ पे बताया गया है। एब्रीवेशंस यहाँ पे इन्होंने बता दी गई हैं। और post wise information regarding minimum qualification, desirable qualification, experience and job requirement in respect of scientific post A is as under. तो पोस्ट कोड जैसा कि मैंने आपको ऊपर बताया तो वो आप यहाँ पे इन्होंने बता रखे हैं। क्वालिफिकेशन पीएचडी जो मैंने आपको ऊपर बताई क्वालिफिकेशन वही यहाँ पे उन्होंने बता रखी है। और डिज़ायरेबल क्वालिफिकेशन की बात करें, experience in the area of tea chemistry, tea processing और टी बेस्ड प्रोडक्ट। और यहाँ पे ट्रेडिशनल नॉलेज जो बताया हुआ है, scientific in the area of traditional knowledge, one post reservation for SC के लिए। और यहाँ पे एसेंशियल क्वालिफिकेशन बता रखी है M pharma, M D Ayurveda और PhD submitted Ayurveda, Ayurvedic pharma science from recognized institute और university and candidate should have permanent registration in state board council in Ayurveda and Unani medical. तो डिज़ायरेबल क्वालिफिकेशन और पोस्ट कोड के हिसाब से आप यहाँ पे क्वालिफिकेशन देख पा रहे होंगे। वीडियो को पॉज करके आप पढ़ सकते हैं, मैं आपको इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट बता देता हूँ। तो यहाँ पे post code S C T two zero zero five के लिए यहाँ पे इसेंशियल क्वालिफिकेशन और डिज़ायरेबल क्वालिफिकेशन के बारे में बता रखा है, जो कि एक पोस्ट रिजर्व्ड है ओबीसी के लिए। तो यहाँ पे इन्होंने ये कैटेगरी वाइज बता रखी हैं पोस्ट कोड के हिसाब से। तो आप कैटेगरी वाइज क्वालिफिकेशन को देख सकते हैं अपने हिसाब से। तो आगे आपको बताते हैं हम, यहाँ पे इन्होंने बैकलॉग पोस्टें भी हैं जैसे ओबीसी की, तो ये मेडिकल ऑफिसर और टेक्निकल असिस्टेंट के लिए भी इन्होंने बताया हुआ है।
इसी प्रकार मिनिमम क्वालिफिकेशन एंड एक्सपीरियंस इन्होंने यहाँ पे डिटेल में बता रखा है, मैंने आपको ब्रीफ में बता दिया ऊपर जो कॉलम बनाए गए थे। इसी प्रकार टेक्निकल असिस्टेंट के लिए यहाँ पे minimum qualification and experience, desirable qualification और जॉब रिक्वायरमेंट क्या रहेगी उसमें, तो पूरा यहाँ पे इन्होंने बता रखा है पोस्ट कोड के हिसाब से, जैसे TA two zero one six इस हिसाब से आप देख रहे हैं। और जनरल इन्फॉर्मेशन एंड कंडीशंस यहाँ पे बता रखी हैं, बेनिफिट अंडर काउंसिल सर्विस और अदर कंडीशंस यहाँ पे बता रखी हैं कि आप सिटीज़न होने चाहिए इंडियन के, इंडिया के सिटीज़न होने चाहिए। और ये आपको जो इनकी वेबसाइट है वहाँ पे आपको ये पीडीएफ मिल जाएगी, तो आप इसको आराम से पढ़ सकते हैं। और यहाँ पे मोड ऑफ एग्जामिनेशन जो रहेगा for post of technical assistant के लिए, पोस्ट कोड यहाँ पे इन्होंने बताए हुए हैं। तो mode of examination O M R based और computer based objective type multiple choice examination. Medium of question जो रहेंगे वो इंग्लिश एंड हिंदी दोनों में होंगे, except the question on English language को छोड़कर। स्टैंडर्ड ऑफ एग्जाम जो रहेगा वो डिप्लोमा ग्रेजुएशन लेवल पर रहेगा। टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चंस 200 पूछे जाएंगे और 3 आवर्स आपको दिए जाएंगे एग्जाम को करने के लिए। पेपर वन में मेंटल एबिलिटी टेस्ट होगा जिसमें 50 क्वेश्चन पूछे जाएंगे और मैक्सिमम मार्क्स 100 होंगे और नेगेटिव मार्किंग यहाँ पे नो नेगेटिव मार्किंग यहाँ पे लिख रखा है इन्होंने, आप देख पा रहे होंगे। तो इस पेपर में कोई नेगेटिव मार्किंग नहीं होगी। और इसमें जो पूछा जाएगा मेंटल एबिलिटी टेस्ट में, devised so as to include general intelligence उसमें होगा, क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड होगा, रीजनिंग होगा, प्रॉब्लम सॉल्विंग, सिचुएशनल जजमेंट होगा। पेपर टू जो होगा वो थर्टी मिनट्स अलॉट किए जाएंगे, उसमें उसमें जनरल अवेयरनेस पूछी जाएगी, पच्चीस क्वेश्चन सेवेंटी फाइव मार्क्स के, उसमें वन नंबर नेगेटिव मार्क यहाँ पे होगा। और इंग्लिश लैंग्वेज के twenty five question seventy five marks के मैक्सिमम मार्क्स रहेंगे और one number mark for every wrong answer, तो सीधा एक नंबर कटेगा। पेपर थ्री जो होगा उसमें नाइन्टी मिनट्स दिए जाएंगे और कंसर्न सब्जेक्ट के हिसाब से हंड्रेड क्वेश्चन पूछे जाएंगे थ्री हंड्रेड मार्क्स के, और उसमें भी नेगेटिव मार्किंग होगी। तो ये इस हिसाब से होगा। और रिलैक्सेशन यहाँ पे दी जाएगी जैसे अपर एज लिमिट के लिए। और आगे क्या कैसे आपको अप्लाई करना है, कौन सी वेबसाइट में जाना है आपको, तो ये वेबसाइट रहेगी W W dot I H B T dot R E S dot in. तो इस वेबसाइट में जाना है आपको और आप जो है जल्द से जल्द अप्लाई कर दें, क्योंकि कई बार साइट बिजी होने के कारण भी साइटें नहीं चलती हैं। तो तेरह सितंबर दो हज़ार इक्कीस लास्ट डेट है एप्लीकेशन फॉर्म ऑनलाइन भरने की। उसके बाद यहाँ पे last date for the online submission application form यहाँ पे बता रखा है इन्होंने। और आगे यहाँ पे आपने पूरा देख लेना है एप्लीकेशन फॉर्म नंबर वगैरह आपने नोट डाउन कर लेना है। और यहाँ पे जो इन्होंने बताया हुआ है after submission of application through online mode, online mode के बाद it is mandatory to all the candidates to get its print and send the same along with attested photocopies of relevant education qualification, experience and testimonials etcetera by post. तो आपको बाई पोस्ट भी भेजने होंगे, तो इस एड्रेस में आपको भेजने होंगे बाई पोस्ट। जो आपने एप्लीकेशन फॉर्म बनाए उसको आप प्रिंट आउट निकलवाओगे, उसके बाद जो भी आपने क्वालिफिकेशन भरी है, एक्सपीरियंस भरा है, तो टेस्टिमोनियल्स जो भी होंगे वो आपको सेल्फ अटेस्टेड करके उनकी कॉपी आपको इस एड्रेस पर भेजनी होगी। तो उसकी लास्ट डेट मैंने आप, आपको वीडियो के स्टार्टिंग में बता दी थी, जब मैंने पीडीएफ स्टार्ट की थी ये बताना, तो उसमें बता रखा है। और इसमें इन्होंने बताया हुआ है कि आपकी जो फीस लगेगी, candidate belonging to S C S T, P W D, women, C S I R, employed abroad candidates are exempted from payment of application fees. और जो नॉन रिफंडेबल फीस होगी ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म, वो general E W S O B C candidate they have to deposit their application fees rupees hundred for each post. Her post के लिए हंड्रेड रुपीज़ लगेगी। और यहाँ पे उन्होंने बता रखा है NEFT R T G S in favour of director C S I R I H B T Palampur के आपको फेवर में बनाना होगा, तो ये एड्रेस रहेगा। तो आपको डॉक्यूमेंट्स अपलोड कौन कौन से करने हैं वो इन्होंने पूरा यहाँ पे बता रखा है। तो दोस्तों ये थी आज की लेटेस्ट रिक्रूटमेंट की अपडेट। जय हिंद, जय हिमाचल।